नमः संस्कृताय मित्रों, मैं Dr. Tanvi Singh अपने चैनल ETERNAL EDUSENSE CLASSES पर आप सभी संस्कृत मित्रों का स्वागत एवं अभिनंदन करती हूं। मित्रों, आज मैराथन प्रश्नोत्तरी के क्रम में मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूं मेघदूतम की प्रश्नोत्तरी। आप मेरे चैनल में जाकर पिछली मैराथन प्रश्नोत्तरी के शिवराज विजयम, किरातार्जुनीयम, अभिज्ञान शाकुंतलम और सुखनाशोपदेश की प्रश्नोत्तरी को देख सकते हैं। मित्रों, आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और लाइक करिए। ज़्यादा से ज़्यादा संस्कृत मित्रों तक मेरे इस वीडियो को पहुंचाइए। तो चलिए मित्रों, आज स्टार्ट करते हैं मेघदूतम की प्रश्नोत्तरी। तो सबसे पहला प्रश्न है, कालिदासेन गीतिमयं खंड काव्यम विरचितम। तो इसका आंसर है मेघदूतम। क्या है? मेघदूतम। अगला प्रश्न है, मेघदूतम के कथानक का मूल स्रोत है। तो मेघदूतम के कथानक का मूल स्रोत है कवि कल्पित। अगला प्रश्न है, कालिदासस्य गीति काव्ये विरह व्यथा वर्णिता। क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर है यक्षस्य। अगला प्रश्न है, मेघदूतम रचना साहित्य की किस विधा के अंतर्गत है? तो इसका आंसर होगा गीति काव्य। अगला प्रश्न है, मेघदूतम किस श्रेणी का काव्य है? तो मेघदूतम जो है वो दूत काव्य है। अगला प्रश्न है, मेघदूत किस विधा का ग्रंथ है? तो मेघदूत जो है वो खंड काव्य है। अगला प्रश्न है, खंड काव्य है तो खंड काव्य क्या है? मेघदूत है। अगला प्रश्न है, मेघदूत में किस छंद का प्रयोग है? तो हम सभी जानते हैं कि मेघदूतम में मंदाक्रांता का प्रयोग है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में किसको संस्कृत साहित्य में एक नवीन काव्य प्रकार की उद्भावना का श्रेय प्राप्त है जो इस नाम से विख्यात है? तो इसका आंसर क्या होगा? संदेश काव्य। अगला प्रश्न है, मेघदूतोपरि मल्लिनाथेन विरचिता टीका अस्ति। तो मेघदूत पे मल्लीनाथ की जो टीका है उसका क्या नाम है? उसका नाम है संजीवनी। अगला प्रश्न देखते हैं, मेघदूते कुबेरेण निर्वासितो यक्षः कुत्र वसति चक्रे। तो इसका आंसर है रामगिर्याश्रमेषु।
अगला प्रश्न है, अर्ध स्तन वाक्यानाम सत्यासत्य पर्यायेषु समीचीनम विचुनत। तो हमें पहले इसमें देखना है कि कौन सा सत्य है, कौन सा सत्य है, तो ये हम देख लेते हैं। तो मेघदूतम इति एतत् खंडकाव्यम विद्यते, ये सत्य है। मृच्छकटिकम इत्येदं नाटकम वर्तते, ये असत्य है। मुद्रा राक्षस नाम प्रकरणम, ये भी असत्य है। मालती माधव भवभूत कवे प्रकरणम, ये सत्य है। तो तो होगा सत्य पहला होगा, उसके बाद असत्य, असत्य, फिर सत्य है। तो इसका आंसर क्या होगा? डी वाला। चलिए अगला प्रश्न है, मेघदूत का प्रधान रस है, तो मेघदूत का प्रधान रस है श्रृंगार। अगला प्रश्न है, केवलम मंदाक्रांता छंदसी निबद्धम, केवल मंदाक्रांत छंद में निबद्ध है कौन सा? मेघदूतम। मेघदूतम में प्रयुक्त छंद के प्रत्येक चरण में कितने अक्षर होते हैं? यानी पूछ रहा है कि मंदाक्रांता छंद के प्रत्येक चरण में कितने अक्षर होते हैं, तो इसका उत्तर है सत्रह। अगला प्रश्न है, मेघ मेघदूतम का अंगीरस है, तो मेघदूतम का अंगीरस क्या है? वियोग श्रृंगार। अगला प्रश्न है, मेघदूतम की कथावस्तु विभक्त है, तो मेघदूतम की कथावस्तु खंडों में विभक्त है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम कितने भागों में विभक्त है? तो मेघदूतम दो भागों में विभक्त है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम का प्रमुख पात्र कौन है? यक्ष। अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, यक्ष का स्वामी कौन था? तो यक्ष का स्वामी कुबेर था। अगला प्रश्न है, यक्ष को कितनी अवधि के लिए अपनी पत्नी से दूर रहना था? तो इसका उत्तर है एक वर्ष। अगला प्रश्न है, मेघदूतम का नायक है, तो मेघदूतम का नायक जो है वो यक्ष है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में यक्ष शापित है, तो मेघदूतम में यक्ष जो है वो कुबेर के द्वारा शापित है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में अभिशप्त यक्ष कहाँ निवास कर रहा था? तो मेघदूतम में अभिशप्त यक्ष जो है वो रामगिरी पर्वत पर निवास कर रहा था। अगला प्रश्न है, यक्ष की विरह व्यथा विरह कथा किस ग्रंथ में वर्णित है? तो इसका उत्तर है मेघदूतम में। अगला प्रश्न है, यक्ष ने मेघ को किस मास के प्रथम दिन को देखा था? तो इसका आंसर है आषाढ़। अगला प्रश्न है, पुराणों में मेघदूतम के विरही यक्ष का नाम मिलता है, तो इसका आंसर है हेममाली। अगला प्रश्न है, विरहिणी यक्षिणी कहाँ निवास कर रही थी? तो यक्षिणी अलकापुरी में निवास कर रही थी। अगला प्रश्न है, मेघदूते कस्या नगर्या वर्णन वर्णनम अस्ति? तो इसका आंसर है उज्जैन्या।
अगला प्रश्न है, कस्य कवे, कस्य काव्ये मेघः दूत भावेन कल्पितः? तो इसका आंसर है कालिदासस्य। अगला प्रश्न है, कस्य काव्यस्यारंभः कश्चित् पदेन भवति? तो इसका आंसर है मेघदूतस्य। अगला प्रश्न है, तस्मिन् नद्रो कतिचिद बला विप्रयुक्तः स कामी, मेघदूत की इस पंक्ति के आगे की पंक्ति कौन सी है? तो इसके आगे की पंक्ति है नित्वा मासान कनक वलय भ्रंश रिक्त प्रकोष्ठ। तो इसको हम पूरा देख लेते हैं। तस्मिन् नद्रो कतिचिद बला विप्रयुक्तः स कामी नित्वा मासान कनक वलय भ्रंश रिक्त प्रकोष्ठ। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं हम। मेघदूतम के अनुसार कैलाश पर्वत तक मेघ के सहयात्री कौन होंगे? तो इसका उत्तर है राजहंस। अगला प्रश्न है, कंठाश्लेष प्रणयिनी जने किम पुनर्दूर संस्थे, इसमें जन शब्द किसका बोधक है? तो इसमें जन शब्द जो है वो यक्षिणी का बोधक है। अगला प्रश्न है, कालिदास के अनुसार कितने तत्वों की समष्टि से मेघ बनता है? तो इसका आंसर है चार। अगला प्रश्न है, कालिदास के अनुसार चेतन और अचेतन में कृपण कौन है? तो इसका आंसर है कामार्त। अगला प्रश्न है, यांचा मोघा वरम अधिगुणे नाध में लब्ध कामा, इसमें अधिगुण शब्द से किसका बोध है? तो इसका आंसर है मेघ का। अगला प्रश्न है, मेघ की यात्रा के समय वाम पार्श्व में किसकी ध्वनि होती है? तो इसका आंसर है चातक की। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में किस राजा का उल्लेख मिलता है? तो इसका उत्तर है उदयन का। अगला प्रश्न है, तस्मिन्नद्रौ कतिचिद बला विप्रयुक्तः स कामी, यहाँ अद्रौ का तात्पर्य है पर्वत से। ठीक है, यहाँ अद्रौ का तात्पर्य है पर्वत से। अगला प्रश्न है, धूम ज्योति सलिल मरुता सन्निपातः क्व मेघ, प्रस्तुत श्लोकांश में सन्निपातः का अर्थ है मेघ समूह से। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में वर्णित पुष्करावर्तक है, पुष्करावर्तक कौन है? मेघों का कुल। अगला प्रश्न है, समपत्स्यन्ते कतिपय दिनस्था ही हंसा दशार्णा, यहाँ दशार्णा है एक, तो दशार्णा क्या है? एक देश है।
अगला प्रश्न है, मेघदूतम में धूम ज्योति सलिल मरुता सन्निपातः है, मेघ। अगला प्रश्न है, प्रकृति कृपणा चेतना चेतनेषु एतादृशः कस्य स्वभावः? तो इसका आंसर है कामार्तता। अगला प्रश्न है, राजहंस कहाँ जाने का उत्सुक है? तो राजहंस जो है वो मानसरोवर में जाने का उत्सुक है। अगला प्रश्न है, यक्ष के विरह का कितना समय बीत चुका है? तो यक्ष के विरह का आठ माह बीत चुका है। अगला प्रश्न है, इत्याख्याते पवन तनयम मैथिली वोन्मुखी सा, यहाँ सा से तात्पर्य है, यहाँ सा से तात्पर्य है यक्षिणी। अगला प्रश्न है, यक्ष को साप दिया था, तो यक्ष को साप कुबेर ने दिया था। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में चेतन और अचेतन में कौन भेद नहीं कर पाते हैं? तो कामार्थ जो है वो चेतन और अचेतन में भेद नहीं कर पाते हैं। अगला प्रश्न है, यक्षश्चक्रे जनक तनया स्नान पुण्योदकेशु, इस श्लोकांश में जनक तनया कौन है? तो यहाँ पे इसका आंसर होगा सीता। अगला प्रश्न है, कालिदास के अनुसार निम्नलिखित में से किसके, किससे मेघ का संपर्क नहीं है? तो इसका आंसर होगा वृक्ष से। स्त्री धुएं से है, ज्योति से है और सलील से है, लेकिन वृक्ष से नहीं है। स्त्रियों का पहला प्रणय वचन क्या होता है? तो इसका आंसर है स्त्रियों का हाव भाव या विभ्रम प्रदर्शन करना। शापांतों में भुजग सेना दुत्थिते शांग पाड़व, यहाँ शांग शारंग पाड़व का अर्थ है, शारंग पाड़व का अर्थ क्या है? तो यहाँ शारंग पाड़व का अर्थ है भगवान विष्णु। अगला प्रश्न है, जीमूतेन स्वकुशलमयी हारयिष्यन प्रवृत्तिम, प्रस्तुत पंक्ति में जीमूतेन का अभिप्राय है बादल से। अगला प्रश्न है, मेघदूतम के प्रथम श्लोक में वर्ष भोग्येण शब्द आया है, यहाँ पर न को ड़ किस सूत्र से हुआ है? तो यहाँ पे न को ड़ जो है वो कुमति च सूत्र से हुआ है। अगला प्रश्न है, स्त्रियों का आशाबंध कैसा होता है? तो स्त्रियों का आशाबंध जो होता है वो कुसुम सदृश होता है। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक लघु हल्का कौन होता है? तो इसका आंसर है रिक्त। अगला प्रश्न है, विदिशा नगरी में कौन सी नदी थी? तो विदिशा नगरी में वेत्रवती नदी थी। अगला प्रश्न है, कृतांतः का अर्थ है, कृतांतः का अर्थ है दैव या भाग्य। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं हम। मेघदूतम में मेघ को किस नदी से जल ग्रहण करने की सलाह दी गई? तो इसका आंसर है नर्मदा, रेवा। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में यक्ष के शापांत की अवधि मानी गई है चार माह।
अगला प्रश्न है, मेघदूतम काव्य में नायक विरही यक्ष को किस कारण से अपनी नायिका से दूर जाना पड़ा? तो इसका आंसर है, अपने कर्तव्य पालन में भूल करने के कारण शापवश। अगला प्रश्न है, पूर्व मेघ में विंध्याचल की तलहटी में बिखरी हुई नदी किस नदी का वर्णन है? पूर्व मेघ में विंध्याचल की तलहटी में बिखरी हुई किस नदी का वर्णन है? तो नर्मदा रेवा नदी का वर्णन है। अगला प्रश्न है, यक्ष का प्रवास कितने दिनों का था? तो यक्ष का प्रवास एक वर्ष का था। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में यक्ष के साप के अवसान का दिन था। तो उसका आंसर है देव प्रबोधनी एकादशी। अगला प्रश्न है, कुंद का पुष्प होता है। तो जो कुंद का पुष्प होता है वो सफेद होता है। अगला प्रश्न है, शूली का अर्थ है, शूली का अर्थ है शिव। अगला प्रश्न है, कांतोदंत का अर्थ है प्रियतम का वृतांत। अगला प्रश्न है, उज्जैनी में स्थित शिवलिंग का क्या नाम है? इसका आंसर है महाकाल। तो जय महाकाल का नाम लीजिए और परीक्षा की तैयारी अच्छे से करिए। अगला प्रश्न है, किस काव्य में अलकापुरी का वर्णन प्राप्त होता है? तो अलकापुरी का वर्णन मेघदूतम में प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में यक्षिणी साप दिवसों की गणना किससे करती है? तो उसका आंसर है पुष्पों से। अगला प्रश्न है, शफर से अभिप्राय है। तो शफर से अभिप्राय है जल में चमकने वाली एक छोटी मछली। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में यक्ष वक्रह पंथा यद्यपि भवतः कहकर मेघ से किस नगरी में जाने का अनुरोध करता है? तो इसका आंसर है उज्जैनी। अगला प्रश्न है, आसु कस्या नद्या उल्लेखो मेघदूते नास्ति। तो रेवा का वर्णन है, शिप्रा का वर्णन है, गंधवत्या का वर्णन है, लेकिन तुंगभद्राया का वर्णन नहीं है। अगला है, मेघ एक अचेतन, ज्ञान शून्य, धुआँ प्रकाश और वायु का सम्मिश्रण है। संदेश तो किसी चेतन प्राणी के द्वारा ही भेजा जा सकता है जिसकी इंद्रियां कुशल हो। यक्ष यह सब समझता हुआ भी मेघ से निवेदन करता है। निम्नलिखित सूक्तियों में से किस सूक्ति में इसका कारण बताया गया है? तो इसका आंसर है कामार्ता ही प्रकृति कृपणा चेतना चेतनेशु। अगला प्रश्न है, कालिदास का जन्म स्थान अधिकांश विद्वान उनके ग्रंथों में वर्णित सामग्री के आधार पर उज्जैनी मानते हैं। पूर्व मेघ में भी कुछ श्लोकों में इसी अभिप्राय की ओर संकेत मिलता है। निम्नलिखित में से किस श्लोक को उनके उनमें प्रमुख रूप से सम्मिलित किया जाता है? तो इसका आंसर है वक्रः पंथा यद्यपि भवतः प्रस्थ प्रस्थितस्योत्तराशाम। वक्रः पंथा यद्यपि भवतः प्रस्थितस्योत्तराशाम। अगला प्रश्न है, मेघदूत में किस नगरी का उल्लेख मिलता है? तो मेघदूतम में अलका नगरी का उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है, हरिशिष हरि शिरश्चंद्रिका ध्यौत हर्म्या रूपेण वर्णिता नगरी अस्ति। तो इसका आंसर है अलका। अगला प्रश्न है, मेघदूते राजस राजराजस्य दध्यौ इति पद्ये राजराजस्य इति पदेनाभिहितो अस्ति। तो इसका आंसर है कुबेरः। अगला प्रश्न, अलकापुर्या वर्णनम कुत्र प्राप्यते? तो इसका आंसर है मेघदूते। अगला प्रश्न, कालिदास ने किस ग्रंथ में अमरकंटक के सौंदर्य का चित्रण किया है? तो इसका उत्तर है मेघदूते। इसका उत्तर है मेघदूते। अगला प्रश्न है, विदिशा नदी के तट पर स्थित है। तो विदिशा जो है वो बेतवा नदी के तट पर स्थित है। अगला प्रश्न है, मेघदूते यक्षेश्वराणाम वसति का वर्णिता? तो इसका आंसर है अलका। अगला प्रश्न है, अलकापुरी केशाम वसति? तो इसका आंसर है यक्षेश्वराणाम। अगला प्रश्न है, मेघदूते जनक तनया स्नान पुण्यदकेशु इत्युल्लेखतः परिचित परिचितो भवति। तो इसका आंसर होगा रामगिर्याश्रमे श्रम। अगला प्रश्न है, वक्रः पंथा यद्यपि इति संकेतेन का नगरी ज्ञाता भवति? तो इसका आंसर है उज्जैनी। मेघदूते इयम नगरी नास्ति वर्णिता। तो उज्जैनी का भी वर्णन है, फिर आपका विदिशा भी वर्णित है, अलका भी वर्णित है, लेकिन वाराणसी का वर्णन नहीं है। अगला प्रश्न है, कवि समयानुसारेण वर्षा काले के मानसम यान्ति? तो इसका आंसर है हंसा। अगला प्रश्न है, यांचा मोघा वरमधिगुणे नाध में लब्ध कामा उक्ति है कालिदास की। अगला प्रश्न है, भारवी सॉरी अगला प्रश्न है, मेघदूतम में दिग्नाग कौन है?
तो मेघदूतम में दिग्नाग जो है ये बौद्ध हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ज़रूर से आप लोग देख लीजिएगा। दिग्नाग ज्ञात कर लीजिए, बौद्ध को कहा जा रहा है। प्रसिद्ध टीकाकार मल्लीनाथ के अनुसार मेघदूतम में कितने पद हैं? तो मल्लीनाथ के अनुसार मेघदूतम में 121 पद हैं। मेघदूतम के प्रारंभ में निम्न में से किस प्रकार का मंगलाचरण किया गया है? तो इसका आंसर है वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण। अगला प्रश्न है, अलकापुरी में यक्ष का घर कुबेर के महल से किस दिशा में मेघदूतम में बताया गया है? तो इसका आंसर है उत्तर दिशा में। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में मेघ के मार्ग में निम्नलिखित में से क्या नहीं है? तो इसका आंसर है अयोध्या नहीं है। आप लोग मेघ का मार्ग जो है वो एक कॉपी पे लिख के उसको याद कर लीजिएगा, तो ये सब क्वेश्चन आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। मेघदूतम अस्मिन गीति काव्ये का जह्नु कन्या, तो इसका आंसर है गंगा। अगला प्रश्न है, न क्षुद्रोऽपि प्रथम सुकृतापेक्षया संश्रयायि प्राप्ते मित्रे भवति विमुख किम पुनर्यस्तथोच्चै, उपर्युक्त में कौन सा छंद है? तो इसमें छंद है मंदाक्रांता। तो मेघदूतम का तो सोचना ही नहीं है, कोई भी श्लोक पूछ देगा तो आपको मंदाक्रांता ही लगाना है। कांता विरह गुरुणा इत्यत्र कति पदानि सन्ति, तो इसका आंसर है एकम। अगला प्रश्न है, कामार्ता ही प्रकृति कृपणा चेतना चेतनेषु, यह पंक्ति किस ग्रंथ से है? तो यह पंक्ति मेघदूतम से है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण। रिक्ता सर्वो भवति ही लघु पूर्णता गौरवाय का संबंध किस ग्रंथ से है? तो ये मेघदूतम से है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी सूक्ति मेघदूतम से संबद्ध नहीं है? तो जो जो संबद्ध है उसको देख लेते हैं। कामार्ता ही प्रकृति कृपणा चेतना चेतनेषु ये भी है। फिर यांचा मोघा वरम दिगुणे नाध में लब्ध कामा ये भी है। और स्त्रीणाम प्रणय वचनम विभ्रमो ही प्रेयसु ये भी है। लेकिन अकृतार्थे अपि मनसिजे रति मुभय प्रार्थना कुरुते ये नहीं है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। यांचा मोघा वरम दिगुणे नाध में लब्ध कामा, यह पंक्ति कहाँ से उद्गृत है? तो इसका आंसर है मेघदूतम। अगला प्रश्न है, प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम व्याजहार कुत्रे उक्ति, तो ये जो है मेघदूते थी। अगला प्रश्न है, मेघदूतम काव्य का खड़ी बोली में अनुवाद किया है? तो इसका आंसर है राजा लक्ष्मण सिंह।
अगला प्रश्न है, स्त्रीणाम स्त्रीणाम माध्य प्रणय वचनम विभ्रमो ही प्रियेषु सूक्ति किस ग्रंथ में है? तो इसका आंसर है मेघदूतम। अगला प्रश्न है, न क्षुद्रोऽपि प्रथम सुकृतापेक्षया संश्राय प्राप्ते मित्रे भवति विमुखम ही पुनर्यस्थोक्षयी उपर्युक्त सूक्ति किस ग्रंथ से उद्घृत है? तो इसका आंसर है मेघदूतम से। अगला प्रश्न है, के वा न स्यु परिभव पदम निष्फलारंभ यत्ना यह सूक्ति इस रचना से उद्घृत है। तो इसका आंसर होगा मेघदूतम। ठीक है? अगला प्रश्न है, जातम वंशे भुवन विदिते पुष्करावर्तका नाम यह उक्ति है। तो यह उक्ति जो है मेघदूतम से है। ठीक है? अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वेणीभूत प्रतनु सलिला तामतीतस्य सिंधु इयं पंक्ति अस्ति तो इसका आंसर है मेघदूतस्य। अगला प्रश्न है, कस्यान्त्यन्तं सुखमुपनतं दुख में को दुख में कांततो वा नीचैर्गच्छुत्परि च दशा चक्र नेमि क्रमेण इस श्लोक का संदेश है। इसका आंसर है सुख दुख परिवर्तनशील है। अगला प्रश्न है, कस्यान्त्यन्तं सुखमुपनतं दुख में कांततो वा नीचैर्गच्छुत्परि च दशा चक्र नेमि क्रमेण उपयुक्त श्लोकांश किस ग्रंथ से मिलता है? तो इसका आंसर है मेघदूतम। अगला प्रश्न है, सद्यः पाति प्रणयी हृदय विप्रयोगो रुणद्धि इस सूक्ति वाला ग्रंथ है मेघदूतम। अगला प्रश्न है, श्यामा स्वंग चकित हरिणी प्रेक्षणे दृष्टिपात इति पद्यांशः कस्मिन् ग्रंथे उपलभ्यते? तो इसका आंसर है मेघदूते। अगला प्रश्न है, ज्ञाता स्वादो विवृत जघना को विहातु समर्थ कुत उद्घृतम अस्ति? तो इसका आंसर है मेघदूते। अगला प्रश्न है, मेघे माघे गतम वयम कस्य उक्ति? तो ये उक्ति जो है मल्लिनाथस्य उक्ति है। विप्रलंब श्रृंगार अंगिरस भवति अस्मिन् काव्ये, तो इसका आंसर होगा मेघदूते। अगला प्रश्न है, तन्वी श्यामा शिखर दसना पक्व बिंबाधरोष्ठी पंक्ति का संबंध किस काव्य से है? तो इसका आंसर है मेघदूतम। अगला प्रश्न है, कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश्चेतना चेतनेषु, कामार्ता ही प्रकृति कृपणा चेतना अचेतनेषु इति उक्ति विद्यते, तो यह है मेघ संदेशे। अगला प्रश्न देखते हैं।
कश्चित कांता विरह गुण गुरुणा इत्यस्य कस्य ग्रंथः प्रथमे श्लोकः विद्यते? तो इसका आंसर है मेघदूतस्य। अगला प्रश्न है, त्वत् त्वत् संपर्कात् पुलकितमिव प्रौढ़ पुष्पे कदम्बई इत्यस्मिन् पद्यांशे कः अर्थालंकारः अस्ति? तो इसका उत्तर है उत्प्रेक्षा। अगला प्रश्न है, या वह काले वहति सलिलोद सलिलोदगार मुक्षैर्विर्माना मुक्ता जाल ग्रंथित मलकम कामिनी वाभ्रवृंदम इत्यस्य कः शब्दः श्लेषयुक्तः अस्ति? तो इसका आंसर है उच्चैर्विर्माना। अगला प्रश्न है, मेघ की पत्नी है तो मेघ की पत्नी जो है वो कौन है? विद्युत। अगला प्रश्न है, ऐश्वर्य आदि वांछसी, ऐश्वर्य यदि वांछसी प्रिय सखे शाकुंतलम सेव्यताम, यह किसके कथन का अनुवाद है? यह जो है गेटे के कथन का अनुवाद है। अगला प्रश्न है, कालिदास ने मंदाक्रांता छंद की प्रशंसा की है तो कालिदास के मंदाक्रांता की छंद की प्रशंसा क्षेमेंद्र ने की है। अगला प्रश्न है, भासो हासः कवि कुलगुरु कालिदासो विलासः इति कथनम कस्य अस्ति? तो इसका आंसर है जयदेवस्य। अगला प्रश्न है, सुमेलित करिए। तो पूरा गणना, पूरा कविनाम गणना प्रसंगे कनिष्ठाधिष्ठित कालिदास, ये जो है ये मल्लीनाथ कहे हैं, ठीक। फिर है निर्गतासु न वाकस्य कालिदासस्य सूक्तिषु, ये जो है ये बाण कहे हैं, ये बाण कहे हैं। एक मिनट। पुरा कविना गणना प्रसंगे कनिष्ठाधिष्ठित कालिदास मल्लीनाथ, निर्गतासु न वा कस्य कालिदासस्य सूक्तिषु बाण का है। श्रृंगारे ललितोद्गारे कालिदास त्रयी किमु, ये जो है राजशेखर का हो गया। और उपमा कालिदासस्य भारवे अर्थ गौरवम, ये हो गया उद्भट का, ठीक है। पूरा कवि नाम गणना प्रसंगे यानी पहले का हो गया क, दूसरे का हो गया ग, तीसरे का हो गया घ और चौथे का हो गया ख। अगला प्रश्न है।
किस नदी समूह का वर्णन मेघदूतम में नहीं मिलता है? तो आप देख लीजिए एक बार इसको। पहला जो है वेत्रवती क्षिप्रा गंभीरा, इसका भी है। रेवा निर्विंगा गणवती भी है। गंगा यमुना सरस्वती का भी वर्णन है। ये नदी समूह जो है नहीं है। चर्मवती कावेरी ब्रह्मपुत्र, ये गलत है। अगला प्रश्न है, पूर्व मेघ में कालिदास किस नगरी का सर्वोत्कृष्ट वर्णन करते हैं? तो इसका आंसर है उज्जैनी। उज्जैनी है महाकाल की नगरी। किस पर्वत समूह का वर्णन कालिदास ने अपने मेघदूतम में नहीं किया है? तो इसको तो देखते ही आप बता देंगे कि आम्रकूट और कैलाश का किया है, हिमालय और विंध्य का किया है, देवगिरी और रामगिरी का किया है, लेकिन नीचेगिरी और ऊंचाईगिरी का नहीं किया है। अगला प्रश्न है, सुमेलित करना है। कालिदास गिरा सारम, कालिदास सरस्वती, ठीक है, ये है आपका मल्लीनाथ का, का है, ठीक है। मैं इसके आगे ही लिख देती हूँ, फिर इसको हम मिला लेंगे। इसका हो जाएगा ग, इसका होगा घ, इसका होगा ख और इसका होगा क, ठीक। तो चलिए देखते हैं। कालिदास गिरा सारम, कालिदास सरस्वती, ये हो गया मल्लीनाथ का। फिर कालिदास कविता नवम वय, ये हो गया उद्भट। कालिदासादीनामिव यशः, ये हो गया मम्मट। और न कालिदास परस्य वाणी, ये हो गया श्री कृष्ण का। तो इसका उत्तर हो गया ए। आगे चलते हैं। स्त्रीणामाद्य प्रणय वचनम विभ्रमो ही प्रियेषु, यह सूक्ति है। यह सूक्ति जो है ये पूर्व मेघ से है। अगला प्रश्न है, यांचा मोघा वरम गुणे नाधमे लब्ध कामा, यह कथन है पूर्व मेघ के छठवें श्लोक में। अगला प्रश्न है, नीचै गच्छुत परि नीचैर्गच्छुत परि चौदसा चक्र नेमि क्रमेण कालिदास ने इन सुंदर वचनों को कहा है। बताइए, इसको पूर्व मेघ के, इसको उत्तर मेघ के उत्तरार्ध में कहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मेघदूत में किस देव का वर्णन नहीं मिलता है? तो मेघदूतम में जो है ब्रह्मा, नारद और संतोषी का नहीं मिलता है, राम और सीता का मिलता है, शिव पार्वती कार्तिकेय का मिलता है और विष्णु और बलराम का मिलता है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। यक्ष मेघ का प्रथम दर्शन कहाँ करता है? तो यक्ष मेघ का प्रथम दर्शन रामगिरी में करता है। अगला प्रश्न है, कालिदास का मेघ रूपी दूत की कल्पना प्रेरित है वाल्मीकि रामायण से।
अगला प्रश्न है, किस ग्रंथ में एकमात्र मंदाक्रांता छंद का ही प्रयोग मिलता है? तो इसका उत्तर है मेघदूतम। अगला प्रश्न है, संपूर्ण मेघदूत में किस रस का रसास्वादन होता है? तो इसका आंसर है विप्रलंब श्रृंगार का। अगला प्रश्न है, पुराणों में प्राप्त विरही यक्ष के उपयुक्त नाम की कल्पना करें। तो इसका आंसर है हेममाली। अगला प्रश्न है, महाकवि कालिदास ने मेघदूत के कथानक को कहाँ से लिया होगा? तो इसका आंसर है ब्रह्मवैवर्त पुराण। अगला प्रश्न है, रामगिरी पर्वत में यक्ष कितने महीने व्यतीत कर चुका है? तो आठ माह व्यतीत कर चुका है। अगला प्रश्न है, गीति काव्य या खंड काव्य के रूप में सर्वप्रथम गणना होती है? तो इसका आंसर है मेघदूतम की। अगला प्रश्न है, उदयन या वासवदत्ता की प्रेम कथाएं कहाँ प्रथा उदयन या वासवदत्ता की प्रेम कथाएं कही जाती हैं? तो इसका उत्तर है उज्जैनी में। अगला प्रश्न है, मेघदूतम में सर्वप्रथम किस नदी का वर्णन है? तो मेघदूतम में सर्वप्रथम रेवा नर्मदा नदी का वर्णन है। अगला प्रश्न है, क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित महाकाल का मंदिर किस नगरी में अवस्थित है? तो इसका आंसर है उज्जैनी में। अगला प्रश्न है, मल्लीनाथ के अनुसार संपूर्ण मेघदूत में प्रक्षिप्त श्लोकों सहित कुल पद्यों की संख्या है 121। अगला प्रश्न है, कालिदास ने किस देवता के उपासक माने जाते हैं? कालिदास किस देवता के उपासक माने जाते हैं? तो कालिदास शिव के उपासक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, भौगोलिक स्थानों के वर्णन से परिपूर्ण ग्रंथ है मेघदूतम। अगला प्रश्न है, अनावृत्त कपाटम द्वारम देही यह कथन है, यह जो है कालिदास का कथन है। अगला प्रश्न है, महाकवि कालिदास के ससुर माने जाते हैं? तो महाकवि कालिदास के ससुर शारदानंद माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, अस्ति कश्चिद वाग विशेष विद्योत्तमा का यह कथन किसके लिए कहा गया है? माँ काली की कृपा प्राप्त कालिदास के लिए। अगला प्रश्न है, माँ का माँ कौली नाद सीत नयने मध्य विश्वासिनी भू, यहाँ कौलीनाथ पद का अर्थ है। तो यहाँ कौलीनाथ पद का अर्थ है लोकापवाद। अगला है, अंगे नांग प्रतनु तनुता, यहाँ प्रतनु पद में विभक्ति एवं वचन है। तो यहाँ पे द्वितीया का एक वचन है।
अगला प्रश्न है, अम्बुवाहम पद का अर्थ है। अम्बुवाहम पद का अर्थ है अभ्र भी है, जलमुख भी है और बादल भी है, यानी इसका आंसर होगा उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, प्रक्रमेथा पद की व्याकरणात्मक टिप्पणी होगी, तो इसका आंसर होगा प्रधन कम धन सिप धन विधिलिंग। प्रधन क्रम धन शिप धन विधिलिंग। अगला प्रश्न है, सहस्व पद में प्रकृति प्रत्यय है सह धन सिप धन लोट। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, तस्योत्संगे निहित मसकृत दुख दुखेन गात्रम, यहाँ असकृत पद का अर्थ है बार बार। अगला प्रश्न है, पेशलम पद का शब्दार्थ है सुंदर अथवा कोमल। अगला प्रश्न है, विगल विगलित शुचा में विभक्ति एवं वचन है तृतीया का एक वचन। अगला प्रश्न है, या शिखा दाम हित्वा, यहाँ दाम शब्द का अर्थ है माला। अगला प्रश्न है, गत्वा सद्य कलभ गत्वा सद्य कलभ तनुताम शीघ्र संपात हेतु, यहाँ कलभ शब्द प्रयुक्त है हाथी के बच्चे के लिए। यक्ष के घर में है, यक्ष के घर में है वापी, क्रीड़ाशैल, मंदार वृक्ष सभी। अगला प्रश्न है, अलकापुरी स्थित कुबेर के उद्यान का नाम है वैभ्राज्योद्यान। अगला प्रश्न है, हस्ते लीला कमल मलके बाल कुंदानुविद्धम, इस पंक्ति में वर्णन है अलकापुरी की कामिनियों का। अगला प्रश्न है, प्रायः सर्वो भवति करुणावृत्ति रांध्रांतरात्मा, यह उक्ति है उत्तर मेघ की। अगला प्रश्न है, मेघदूतम की अंतिम पंक्ति है, मेघदूतम की अंतिम पंक्ति है मां भूदेवम क्षणमपि च ते विद्युता विप्रयोगः। मां भूदेवम क्षणमपि च ते विद्युता विप्रयोगः। अगला प्रश्न है, मेघदूतम की नायिका है यक्षिणी। अगला प्रश्न है, यक्ष शाप की एक वर्ष की अवधि कहाँ व्यतीत करता है? तो इसका उत्तर है रामगिरी पर्वत में।
अगला प्रश्न है, मेघदूतम के अनुसार भगवान कार्तिकेय का निवास स्थान कहाँ है? तो इसका आंसर है देवगिरी में। अगला प्रश्न है, यक्ष के शाप की समाप्ति किस दिन होगी? तो इसका आंसर है कार्तिक देवोत्थान एकादशी को। अगला प्रश्न है, मेघदूतम का मेघ किसका अनुचर था? तो इसका आंसर है इंद्र का। अगला है, धूम ज्योति सलिल मरुता, धूम धूम ज्योतिष सलिल मरुता के संयोग से पैदा होता है मेघ। अगला प्रश्न है, तो अगला प्रश्न है, स्त्रीणाम माध्य प्रणय वचनम विभ्रमो ही प्रियेषु, यह पंक्ति किस नदी से संबद्ध है? तो इसका आंसर है निर्विघ्ना। ठीक है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम के अनुसार उज्जैनी में किसका सुप्रसिद्ध मंदिर है? तो इसका आंसर है महाकाल का। अगला प्रश्न है, ज्ञाता स्वादो विवृत जघना को विहातुम समर्थ, यह किस नदी से संबद्ध है? तो यह जो है गंभीरा नदी से संबद्ध है। अगला प्रश्न है, अतः शुद्धस्वत्वमपि अंतः शुद्धस्त्वमपि भविता वर्ण मात्रेण कृष्ण, यहाँ त्वम पद से किसका संकेत है? तो यहाँ त्वम पद से मेघ का संकेत है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। सगर तनया सगर तनय स्वर्ग सोपान पंक्तिम, यह किस नदी का विशेषण है? तो इसका आंसर है जह्नु कन्याम गंगाम। अगला प्रश्न है, सोपानत्वम कुरु मणितटारोहणा याग्रयायी, इसमें मेघ का सोपानत्व किसके आरोहण के लिए उद्दिष्ट है? इसको फिर से देख लेते हैं। सोपानत्वम कुरु मणि तटारोहणा याग्रयायी, याई, इसमें मेघ का सोपानत्व किसके आरोहण के लिए उच्छिष्ट है? तो इसका आंसर है शिव पार्वती। अगला प्रश्न है, कालिदास के अनुसार यक्षों की एकमात्र अवस्था क्या है? इसका आंसर है यौवन। अगला प्रश्न है, यंत्रोन्मत्त भ्रमर मुखरा पादपा नित्य पुष्पा, यहाँ यत्र पद से किस नगरी का संकेत है? तो इसका आंसर है अलका। अगला प्रश्न है, यक्ष के घर के सामने कौन सा वृक्ष है? तो यक्ष के घर के सामने मदार का वृक्ष है।
अगला प्रश्न है, यक्ष के आवास के सामने का पहाड़ किससे बना है? तो इसका आंसर है इंद्रनीलमणि से। अगला प्रश्न है, यक्ष के द्वार पर किसका चित्र अंकित है? तो इसका आंसर है शंख पद्म का। अगला प्रश्न है, कच्चिद भर्तु स्मरसि रसिके त्वम ही तस्य प्रियेति, यहाँ रसिके पद किसके लिए प्रयुक्त है? तो इसका आंसर है सारिका। अगला प्रश्न है, भूयो भूयः स्वयमपि कृताम मूर्छना विस्मरन्ति, यह पंक्ति किस वाद्य यंत्र से संबद्ध है? तो इसका आंसर है वीणा। अगला प्रश्न है, यक्षों का निवास स्थान है, तो यक्षों का निवास स्थान जो है वो अलका है। अगला प्रश्न है, रिक्ता सर्वो भवति ही लघु पूर्णता गौरवाय, यह पंक्ति यक्ष किसके लिए कहता है? तो यह मेघ के लिए कहता है। अगला प्रश्न है, तस्योत्संगे प्रणयिन इव स्तत्रस्तंगा दुकुलाम, इत, इस पंक्ति में किसका वर्णन है? तो इस पंक्ति में अलका का वर्णन है। इसको फिर से देख लेते हैं। तस, तस्योत्संगे प्रणयिन इव स्त्रतस्थ गंगा दुकुलाम, इस पंक्ति में अलका का वर्णन है। अगला प्रश्न है, गर्जी तई भार्य एस्ता, यहाँ भाययई भायये में लकार है, यहाँ पे विधिलिंग लकार है। अगला प्रश्न है, नेष्यन्ति त्वाम सुरयुवत यो यंत्र धारा गृहत्वम, यहाँ त्वाम पद से किसका संकेत है? तो यहाँ आंसर है मेघ का। अगला प्रश्न है, कैलाश की चोटी पर जब मेघ पहुंचेगा तो कैलाश पर्वत की शोभा किस तरह हो जाएगी? तो इसका आंसर है बलराम की तरह। अगला प्रश्न है, प्रालेयाद्री पद का अर्थ है, तो इसका अर्थ है हिमालय। अगला प्रश्न है, मोघी कर्तुम चटुल शफरो ध्वतर्ण प्रेक्षितानि, यहाँ शफर पद प्रयुक्त है, यहाँ सफर पद जो है वो मछली के लिए प्रयुक्त है। अगला प्रश्न है, मा स्म भूर्विक्लवास्ता, मा स्म भूर विक्लवास्ता, यहाँ मा स्म पद में लकार है, लुंग लकार है। अगला प्रश्न है, पुण्यम यायास्त्रिभुवन गुरोधार्म चंडीश्वरस्य, यहाँ यायाह पद में प्रकृति प्रत्यय है, या धन विधि लिंग मध्यम पुरुष एक वचन। अगला प्रश्न है, दर्शिता वर्तनाभे पद में विभक्ति है, षष्ठी विभक्ति।
अगला प्रश्न है, रास्ता टेढ़ा होने के बाद भी यक्ष मेघ को उत्तर की ओर ले जाकर किसका दर्शन कराना चाहता है? तो इसका आंसर है उज्जैनी का। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रकृति कृपणा में समास है, तृतीया तत्पुरुष। अगला प्रश्न है, प्रत्यासन्ने नभसि दयिता, प्रत्यासन्ने नभसि दयिता, यहाँ नभसि पद का अर्थ है श्रावण मास। अगला प्रश्न है, अंतर्वाष्पः चिरमनुचरो, यहाँ अंतर्वाष्प पद में समास है, तो यहाँ अंतर्वाष्प में समाप समास है बहुव्रीहि। अगला प्रश्न है, मल्लीनाथ रामगिरी पर्वत को कहाँ मानते हैं? तो मल्लीनाथ जो है वो रामगिरी पर्वत को चित्रकूट में मानते हैं। अगला प्रश्न है, अस्तंगमित महिमा में महिमा शब्द में प्रत्यय है, महत धन इमनिच। अगला प्रश्न है, राज राज पद में समास होगा, षष्ठी तत्पुरुष। अगला है, कनक वलय भ्रंश रिक्त प्रकोष्ठ, यहाँ यह पद किसका विशेषण है? तो यह जो है सह यक्ष। अगला प्रश्न है, जनामि त्वाम प्रकृति पुरुषम काम रूपम मघोन, यहाँ मघोन पद किसके लिए और उसमें क्या विभक्ति है? तो यहाँ पे ये मघोन शब्द जो है इंद्र के लिए आया है और इसमें षष्ठी विभक्ति है। अगला प्रश्न है, मेघदूतम के अनुसार संतप्त लोगों के लिए एकमात्र सहारा कौन है? तो इसका आंसर है मेघ। अगला प्रश्न है, त्व य यु पेक्षेत पद में संधि है, यण संधि। अगला प्रश्न है, द्रक्ष्यसि भ्रातृजायाम के अनुसार कौन अपनी भाभी को देखेगा? तो मेघ। अगला प्रश्न है, विप्रयोगे रुड़द्धि, यहाँ रुड़द्धि पद में धातु है रुध धातु है। अगला प्रश्न है, नूनम यास्य यत्य मर मर मिथुन प्रेक्षणीया वस्थाम मध्ये श्यामः स्तन इव भुवः शेष विस्तार पांडु, इस पद्यांश में अलंकार है, तो इसका आंसर है उत्प्रेक्षा। अगला प्रश्न है, तन्वी श्यामा शिखर दशना पक्व बिंबा धरोष्ठी, यहाँ अलंकार है उपमा। अगला प्रश्न है, सृष्टि रात देव धातु पद में किसका संकेत किया गया है? तो इसका आंसर है यक्षिणी का। अगला प्रश्न है, मेघदूतम के मंगलाचरण में छंद है मंदाक्रांता।
मंदाक्रांता छंद में होते हैं, तो ये तो पता है कि सत्रह होते हैं, लेकिन आपको इसका सही उत्तर याद करना पड़ेगा। तो इसमें होगा मगड़ भगड़ नगड़ तगड़ तगड़ दो गुरु। तो ये लाइन आपको एकदम अच्छे से याद करनी पड़ेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या क्या है? मगड़ भगड़, मगड़ भगड़ नगड़ तगड़, ठीक है, मगड़ भगड़ नगड़ तगड़ तगड़ दो गुरु, ठीक है, मगड़ भगड़ नगड़ तगड़ तगड़ दो गुरु। अगला है, मेघदूतम की एक व्याख्या की जा सकती है। क्या व्याख्या की जा सकती है? देखिए, मेघ एव दूतः मेघदूतम अधिकृत्य कृतम काव्यम मेघदूतम, और मेघः दूत यतस्मिन् का मेघः दूत यस्मिन् काव्ये तत् मेघदूतम। तो पहला और दूसरा दोनों ही सही है, तो आप इस दोनों को याद कर सकते हैं। मेघ एव दूतः मेघदूतम अधिकृत्य कृतम काव्यम मेघदूतम, मेघ दूत यस्मिन् काव्ये तत् मेघदूतम। तो ये दोनों ही सही है। संस्कृत साहित्य में संदेश काव्य या दूत काव्य का प्रारंभ माना जा सकता है मेघदूतम से। अगला है, सेविष्यन्ते नयन सुभगम खे भवंतम बालका। यहाँ बालका पद का अर्थ है बगुलियां, ठीक है। तो मित्रों, इस प्रकार हमारी मेघदूतम की मैराथन प्रश्नोत्तरी का हमने सभी प्रश्न हल कर लिया है। ये एग्ज़ाम की दृष्टि से आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। तो आशा करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने संस्कृत मित्रों को शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं अगली मैराथन क्लास में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमः संस्कृताय।